नमस्कार सभी भाइयों को। दोस्तों, जो ये खेत आपको दिखाया था पहले, इसमें हमने थोड़ा सा अलग तरीका अपना लिया है। ये दो खूड़ बो दिए हैं, दो दो आँख के पेंडे के, और ये एक खाली छोड़ दिया है बीच में। इसी तरह से पूरा खेत बो दिया है। ये आप देख सकते हैं, दो बो दिए, एक छोड़ दिया, और इस बार ये हमने, मैं पूरब की तरफ़ खड़ा हूँ और ये पश्चिम की तरफ़ जा रहे हैं खूड़। तो ये खेत जो था पहले उत्तर दक्षिण बूता था और ये करीब बारह साल के बाद में पूरा पश्चिम बुरा है। और इसमें हमने गोबर की खाद भी नहीं डाली, क्योंकि इसमें पहले जो है काफ़ी सामान गिरते रहे हैं, मील की मैली और दुनिया भर के जो सीरा जमाया जाता था उसके डले फोड़े जाते थे और गोबर की खाद भी कई साल तक भरपूर मात्रा में गिरी है, इसमें झुंडे फटने लगे थे। तो खेत काफ़ी जानदार है, जुताई बहुत हो गई थी इसमें और ये इसके गन्ने निकालने के चक्कर में पेडी के खाली रहा, यहाँ से सारे गन्ने निकाल लिए इसके। तो दोस्तों, कई दिन से मौसम बड़ा अच्छा है और ये आप देख सकते हैं, इसमें जो है ट्रेंच ही बना दिया इसे, जो हमारा ये हंस का लेजर है, काफ़ी गहरे खूड़ निकाले जा रहे हैं, देख सकते हैं आप। और हाथ से मिट्टी करेंगे और ये जो साइड में गूल खाली छोड़ दी गई हैं इस वाले खूड़ के लिए तो इधर से जगह होगी और इस वाले खूड़ के लिए इधर से जगह होगी, फिर उसके लिए उधर से जगह होगी। तो इनमें फिर लास्ट में मिट्टी लगवा देंगे और जो हमारे यहाँ मील पहले लेजर देता था सोसाइटी, वो एक बिलांद की दूरी का था, लगभग नौ दस इंच का, दो पेंडे डलते थे उसमें दोनों लाइनों में, जो चौड़े मुँह का था उसमें दो लाइनें बनाता था वो बीच में। तो उसमें हमने देखा कि उसमें जो था आपस में ज़्यादा घमासान होने की वजह से फिर मुंडे बनते थे, क्योंकि अड़तीस बीज में यही दिक्कत आ रही है कि ये ब्यांत ज़्यादा कर रहा है और लोग इसे कम गहराई पे बो रहे हैं और ज़्यादा घिनका बो रहे हैं, तो उसी वजह से बीज बिगड़ रहा है ये। तो इस बीज को बचाने के लिए फंडा यही है कि इसे गैप दिया जाए। हमारे यहाँ पे जो नगेंद्र भाई हैं बीएड कॉलेज वाले, और जो कि एक दोराला में भी भाई हैं, रेलवे लाइन के पास में खेत है उनका, आ, किसान की सोच चैनल पर आपने देखा होगा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा गन्ना उनमें रहा और छोल में बहुत फ़ायदा है, पोगे की फुटाव बहुत अच्छा है और खेत में जो पत्ती रहती है वो इस खाली जगह में खप जाएगी, जो कि तीस और तीस साठ इंच की के करीब जगह इसमें होगी, अट्ठाईस दूनी छप्पन, अट्ठाईस पे है हमारे खूड़। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा लग रहा है इस खेत को बोते हुए। बहुत थोड़ा सा बीज करा था ये हमने, मैंने ही करा था खुद, मैंने और बबलू भाई ने, और आज पापा जी भी हमारे साथ हैं। ये आज बंद की वजह से कहीं जा नहीं पाए, मधु बाबा लग रहे हैं। और इसमें हम ऐसा करेंगे, पहले जो है उधर भी नाली है और इधर भी ये यहाँ से ट्यूबवेल के पास से एक भरा बना देंगे। तो इसमें बेनिफिट हमें ये मिलेगा कि इनमें गुल्लों में पहले जिनमें पेंडे हैं इन गुल्लों में पानी चला देंगे, ये गुल हम बंद रखेंगे।
दो बार हम ऐसे ही करेंगे, जब ये थोड़ी थोड़ी जमने लगेगी फिर इसमें पानी देंगे। उसके बाद में ये ऊपर से गूल जो है इसकी ढवा देंगे, जुतवा देंगे। फिर इसमें हमेशा जब तक तो ये गन्ना रहेगा, कटेगा। जो ये बीच की खाली जगह है, इसी में पानी आएगा इन दोनों खुड्डों के लिए। उसमें आएगा उन दोनों खुड्डों के लिए तो ऐसे ही चलता रहेगा। जो अवतार अवतार सिंह जी हैं, जो ताऊ जी हैं पंजाब वाले, उन्हीं के फंडे को अपनाया जाएगा। इसमें परवा पछवा हो गए खुड, और इसमें जो है खड़ी आँख ना रखे हमने, क्योंकि खड़ी आँख का गन्ना जो है अगस्त का, अगस्त सितंबर का बहुत अच्छा होता है। तो हमारे यहाँ तो लेट ही बुतता है तो हम थोड़ा बदलाव करके देख रहे हैं इसमें पानी का, कि इसमें कम से कम पानी लगाया जाए और यही फंडा किया जाए कि इसी खाली गूल में पानी चले दोनों खुड्डों के लिए। एक ही पानी देने के बाद में इसमें फिर ऐसे ही पानी चलता रहेगा। और दोस्तों, थोड़ा सा खेती में बदलाव करते हैं तो थोड़ा खेती करने में मन भी लगता है। अब क्या हमने काफ़ी दो खेत बोली है ऐसे ट्रेंच वाले साठ इंच वाले, और ये अट्ठाईस इंच पर दो खूड़ आ गए, फिर ये खाली रह गया, फिर अट्ठाईस अट्ठाईस पर दो खूड़ आ गए। तो इसी तरह से देख सकते हैं हमारा बीज जो है आपके सामने है, ताज़ा बीज किया है। ये हमने सुबह ही कर लिया था, कुछ हमने शाम को कर लिया था, तो इस पर जो है एक ही दोपहरी उतरी है। और हम जो इसमें <clears throat> कीटनाशक करेंगे, वो कीटनाशक करेंगे हम इसमें ऊपर ही पेंडे पे ही अभी। आ, पता नहीं लिजेंटा है या जो कि एमिडा है, बबलू भाई उसे हम अभी ऊपर ही कर देंगे खुड्डों पे ही, और उसी के साथ में फिर ये खेत आपके सामने रहेगा, इसकी वीडियो आती रहेंगी। तो किसान भाइयों, वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी, please like share and subscribe. धन्यवाद, जुड़े रहिए।